Fire Boltt Smartwatch को हम अपने फ़ोन के साथ किस तरीके से कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास यहाँ पे फायर बोल्ट का स्मार्ट वॉच है और इस वीडियो में दोस्तों आप लोगों को यही बताने वाला हूँ कि आप लोग किस तरीके से फायर बोल्ट के स्मार्ट वॉच को आप अपने फ़ोन के साथ इसको कनेक्ट कर सकते हो, कौन से एप्लीकेशन से कनेक्ट होगा, कैसे इसको फुल सेटअप करते हैं, कॉलिंग्स के फीचर्स को कैसे यूज़ करते हैं, मतलब दोस्तों सब कुछ जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप लोगों के पास भी फायर बोल्ट का स्मार्ट वॉच और कुछ भी जानकारी आप लोगों को चाहिए, कुछ भी चीज़ सीखना है, इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखना। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ज़्यादा हम यहाँ पे आपका जो है समय नहीं लेते। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप मैं इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बता देना कि आपने ये जो फायर बोल्ट का स्मार्ट वॉच है वो कितना में खरीदा है और आपके पास फायर बोल्ट का कौन सा मॉडल का स्मार्ट वॉच है। फिलहाल दोस्तों मेरा ये निंजा कॉलिंग प्रो प्लस वाला स्मार्ट वॉच है, आपके पास कौन सा स्मार्ट वॉच है और कितना में खरीदा है कमेंट करके आप मैं जरूर बता देना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा हम यहाँ पे आपका समय नहीं लेते हैं। फायर बोल्ट के स्मार्ट वॉच को फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए इसका एक एप्लीकेशन आता है। तो सबसे पहले आप लोग गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद सर्च पे टैप करना और यहाँ पे डाफिट लिख के सर्च करना है। जैसे आप डाफिट लिख के सर्च करोगे तो ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा दोस्तों। तो इस एप्लीकेशन को आप लोगों को जो है सबसे डाउनलोड सबसे पहले डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना, इंस्टॉल करके इसको ओपन करना। इसी एप्लीकेशन से आपका सारा चीज़ जो है यहाँ पे कनेक्ट वगैरह होने वाला, सारा चीज़ जो है कस्टमाइज होने वाला है, ठीक है। तो चलो यहाँ से देख सकते हो एप्लीकेशन हमारा डाउनलोड करके मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया। अभी मैं यहाँ पे सिंपल से इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आप लोग जो भी आपका जेंडर है वो सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आप अपना हाइट यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद जो भी वेट है वो वेट सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे जो भी आपका जो यहाँ पे वेट है, ठीक है, ये सारा चीज़ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नीचे आप लोगों को डन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को अलाउ पे क्लिक कर देना। अभी दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को दो तीन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आप लोगों को चेक करना है कि आपका नेट कनेक्शन ऑन होना चाहिए। दूसरा में दोस्तों आपका अगर ब्लूटूथ ऑफ है तो सबसे पहले आप लोग ब्लूटूथ को ऑन कर लीजिए। और तीसरा में दोस्तों आपका जो लोकेशन का परमिशन है वो ऑन होना चाहिए। तीन चीज़ें यहाँ पे ऑन होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखेगा। तो अभी क्या करना है, अभी दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे चेक ये करना है कि आपका स्मार्ट वॉच रनिंग कंडीशन में है या नहीं। नहीं है तो सबसे पहले आप लोग आप अपने स्मार्ट वॉच को रनिंग कंडीशन में कर लो और यहाँ पे कम से कम जो है पचास परसेंट से ऊपर आपका स्मार्ट वॉच चार्ज होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा फुल चार्ज यहाँ पे, ठीक है। अभी दोस्तों क्या करना है, अभी आप लोगों को एप्लीकेशन पे आ जाना और यहाँ पे थर्ड नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। थर्ड नंबर वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो अभी अभी कोई भी हमारा यहाँ पे स्मार्ट वॉच कनेक्टेड नहीं है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐड ए डिवाइस, तो इस पर आप लोग क्लिक करना है और यहाँ पे जो भी परमिशन मांगेगा अलाउ the using app जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक करना और यहाँ पे फिर से अलाउ करना। अलाउ करने के बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग को वेट करना है। थोड़ा सा जैसे आप वेट करोगे तो यहाँ पे जो भी आपका स्मार्ट वॉच का मॉडल का नाम है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं फायर बोल्ट जीरो थ्री नाइन तो आ चुका है। तो सिंपल से हम लोग यहाँ पे इस पर टच करेंगे। टच करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखेगा। तो अभी यहाँ पे आप लोगों को डन पे क्लिक करना है और यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों अभी यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ऊपर में आ चुका है फायर बोल्ट जीरो थ्री नाइन और यहाँ पे देख सकते हो कनेक्टेड हमारा यहाँ पे सक्सेसफुली बता बता रहा है, ठीक है। तो अभी दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को सिंपल से पेयर टू कनेक्ट का ऑप्शन आएगा, तो इस पर आप लोग क्लिक करना है और पेयर पे क्लिक कर लेना है। इससे क्या होगा कि आप अपने स्मार्ट वॉच से कॉलिंग के फीचर्स को यूज़ कर पाओगे।
अभी दोस्तों आप लोगों का जो स्मार्ट वॉच है वहाँ पे देख सकते हो सक्सेसफुल यहाँ पे कनेक्टेड हो चुका है, सक्सेसफुली यहाँ पे पेयर हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को एक चीज़ और चेक करना है, यहाँ पे आप लोगों को सेटिंग्स को ओपन कर लेना। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पे ब्लूटूथ पे क्लिक करना है और यहाँ पे भी दोस्तों ऑडियो फायर बोल्ट जो भी आपका यहाँ पे कनेक्टेड दिखाना चाहिए। अगर यहाँ पे कनेक्टेड नहीं है तो दोस्तों आप अपने स्मार्ट वॉच से जो कॉलिंग का फीचर है उसको आप लोग यूज़ नहीं कर पाओगे। जैसे मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के लिए दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे देख सकते हो मैं वन टू वन पे कॉल लगाता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो जैसे मैंने स्मार्ट वॉच से कॉल लगाया तो यहाँ पे देख सकते हो वॉच के लिए यहाँ पे वॉच में भी लग चुका है और यहाँ से मैं डिस्कनेक्ट करूँगा तो डिस्कनेक्ट भी यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पे कॉल का फीचर्स यूज हो चुका है, कनेक्ट भी हमारा हो चुका है। अभी दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे जो है जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, आप लोगों को यहाँ पे कुछ भी लगाना है, जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, देख सकते हो। जैसे मान लो कि मुझे वॉच फेसेस लगाना है तो यहाँ पे जैसे मैं टिक कर रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हो सारा चीज़ जो है दोस्तों यहाँ पे ऑटोमेटिक से जैसे जैसे मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ वैसे वैसे यहाँ पे चेंज हो जा रहा है। उसके बाद दोस्तों अगर आप लोगों को खुद का फोटो लगाना है तो यहाँ पे एडिट पे क्लिक कर सकते हो। एडिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी परमिशन आएगा अलाउ करना, उसके बाद इस तरीके से नीचे स्क्रॉल इस तरीके से स्लाइड करना है और यहाँ पे चूज फ्रॉम एल्बम पे क्लिक कर लेना। उसके बाद यहाँ पे गैलरी ओपन हो जाएगा और यहाँ से दोस्तों आप लोग कोई सा भी अपना स्मार्ट वॉच में अपना फोटो लगा सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो जो नोटिफिकेशन का ऑप्शन है इसको भी आप लोगों को चालू कर लेना है। जैसे आप लोगों को फ़ोन का चालू कर लेना सबसे पहले, ठीक है। फ़ोन का चालू करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को कुछ परमिशन के लिए आएगा तो उसके बाद बैक आना। उसके बाद यहाँ पे व्हाट्सअप का भी चालू कर लेना इनेबल पे क्लिक करके। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ढूंढना है डाफिट एप्लीकेशन। डाफिट एप्लीकेशन ढूंढने के बाद अभी जो इसका नोटिफिकेशन का परमिशन है उसको इस तरीके से जो है ऑन कर लेना। इससे क्या हुआ कि आपका जो भी नोटिफिकेशन आएगा वो आपके वॉच पे दिखेगा। तो यहाँ पे आप लोग को थोड़ा सा जो है वेट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक करना है, यहाँ पे ओके पे प्रेस करना और यहाँ पे ये नोटिफिकेशन का परमिशन अलाउ हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो डाफिट एप्लीकेशन ऊपर आ चुका है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से अब जो आप सारा का सारा जो भी नोटिफिकेशन है दोस्तों वो सारा का सारा आप लोग यहाँ से नोटिफिकेशन के सेटिंग्स को आप लोग इनेबल कर सकते हो, जो भी करना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो मैंने सारा चीज़ यहाँ पे कर लिया। उसके बाद बैक आना, बैक आने के बाद यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो अलार्म सेट कर सकते हो, यहाँ पे अपना फ़ोटो सेट कर सकते हो, यहाँ पे अलार्म सेट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे फोटो क्लिक कर सकते हो, यहाँ पे फेवरेट कॉन्टैक्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ से आप लोग कोई सा भी कॉन्टैक्ट नंबर को सेव कर सकते हो, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ और भी यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे अदर पे अगर आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप अपने अनुसार टाइम को एडजस्ट कर सकते हो कि किस तरीके का टाइम फॉर्मेट रखना है, ठीक। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को इस वीडियो में सारा चीज़ बता दिया कि किस तरीके से आप लोग फायर बोल्ट के स्मार्ट वॉच को आप अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हो, कैसे इसमें कॉल के फीचर्स को यूज़ कर सकते हो, कैसे यहाँ पे खुद का फोटो लगा सकते हो। मतलब दोस्तों मैंने आप लोगों को टोटल जानकारी दे दिया। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ आप इस वीडियो पे एक लाइक जरूर कर दीजिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कर लीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल पे ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो आप लोगों के लेके आते रहता हूँ जो कि आप लोग देख के बहुत कुछ सीख सकते हो। तो दोस्तों thanks for watching mobile Wala Zone.